C.I.E.T. N.C.E.R.T. के जरिए पेश है तीसरी जमात के लिए महलियाती साइंस की समय दर्सी किताब आसपास का सबक ग्यारा यहां से वहां सफा नंबर 66 रेल गाड़ी आओ बच्चो खेल दिखाएं छुक छुक करती रेल चलाएं सीटी देकर सीट पर बैठो एक दूजे की पीट पर बैठो आगे पीछे पीछे आगे लाइन से लेकिन कोई न भागे सारे सीधी लाइन में चलना दोनों आखे मीचे रखना बंद आखों से देखा जाए आख खुले तो कुछ ना पाए रेल गाड़ी चुक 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 सफा नंबर 66 चुक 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 बीच वाले स्टेशन बोले रुक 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 हरेंदर नात चटुपाथियां के नजम के कुछ एक्तबास कैसी लगी ये नजम? क्या तुम कभी रेल गाड़ी में बैठे हो? कब-कब? क्या रेल गाड़ी कहीं भी चल सकती है? क्यूं? इस नजम में लोहे की सडक किसको कहा गया है? नजम में रेल गाड़ी कहां-कहां से होकर आई इसकी एक फहरिस्त बनाओ यहां जवाबाद के लिए जगा खाली दी गई है तुम किस-किस सवारी में बैठे हो? उनके नाम अपनी कॉपी में लिखो सफ़ा नमबर 68 आओ तुम्हें कुछ बच्चों से मिलवाते हैं और मालूम करते हैं कि उन्होंने अपनी छुट्टियां कैसे गुजारी सफ़े की बाई जानिब एक बच्ची की तस्वीर है और एक बस, एक रेल गाड़ी और कार की भी तस्वीर है मैं अपने चाचा के पास दिल्ली गई थी रेलवे स्टेशन से उनके घर पहले तो बस से जाते थे लेकिन इस बार तो मज़ा आ गया हम मैट्रो में बैठ कर जमीन के नीचे सुरंग से होते हुए गए सुरंग में जाते हुए एहसासी नहीं हुआ के कार उसके उपर सरपट भाग रही हुगी सफे की दाई जानिब एक लड़के की तस्वीर है यहां डोली और हवाई जहास की तस्वीर दिखाई गई है मेरी फूपी की शादी थी इतने सारे दिश्टेदार मिले खूब खाया पिया और खेले बड़े भाईया भी अमेरिका से आये थे जहाज में बैठ कर सोचो तो इतनी दूर से आये लेकिन एक ही दिन में पहुच गए दुलहन बनी फूपी को जब डोली में ले जा रहे थे वो बहुत खुबसूरत लग रही थी सफे की बाईय जानिब एक लड़की की तस्वीर है और यहां टेक्सी, बस और नाव भी दिखाई गई है मैं अपनी नानी के घर केरला गई थी वो वहां रहती है वहां हर तरफ पानी ही पानी है उनके घर जाने के लिए हम स्टेशन से बस या टेक्सी ले सकते थे लेकिन हम उनके घर सीधे नाव में गए कुछ अजीब सा लगा लेकिन मजा आया सफा नंबर उनहत्तर इस सफे की दाई जानिब एक लड़के की तस्वीर है और बस और घुड़े की भी तस्वीर दिखाई गई है हम लोग छुट्टियों में शिमला घुमने गए उचे उचे पहाड़ों पर तेढ़े मिढ़े रास्तों से होकर बस चलती है नीचे देखकर बहुत डर लगता था शिमला में हमें बहुत पैदल चलना पड़ा मेरी दादी तो जल्दी ही ठक जाती थी हम उन्हें घुड़े पर बिठा देते थे मैं तो मजे से पैदल चलता था और ठकता ही नहीं था सफे की बाई जानिब एक लड़की की तस्वीर है यहां सैकिल और रिक्षे की भी तस्वीर दिखाई गई है मेरी खाला मेरे घर के पास ही रहती है जब भी खाला के पास जाने का दिल चाहता है मैं जट अपनी सैकिल उठाती हूँ और उनके पास पहुच जाती हूँ मेरी मा और छोटू रिक्षे में बैठ कर नानी के घर जाते हैं सफे की दाइन जानिब एक लड़के की तस्वीर है और बैल गाड़ी भी दिखाई गई है मैं अपने मामू के गाउं था रेलवे स्टेशन से उनके गाउं तक कोई बस नहीं जाती थी हम लोग रेलवे स्टेशन से बैल गाड़ी में बैठ कर लहलाते खेतों के बीच में सिह होते हुए गाउं तक गए मुझे तो बैलों के गले में बंधी घंटियों की आवाज सुनना बहुत अच्छा लगा जानवरों की देखभाल और उनके तई वाबस्तगी यानि कमपैशन को कमराई जमात में बातचीत करके फरोग दिया जा सकता है सफा नमबर सत्तर बच्चों ने किन किन सवारियों में सफर किया जवाबात के लिए खाली जगा दी गई है अपने घर से लिखी गई जगाहों पर जाने के लिए आप कौन सी सवारियों का इंतखाब करेंगे सवारी का नाम खाने में लिखो यहां एक तस्वीर दी गई है जिसके मरकज में एक खाने में घर लिखा हुआ है स्कूल, पहाड़ पर रहने, किसी रिष्टेदार के घर, नदी पार, समंदर पार, नानी के घर, दोस्त के घर, बाजार यह सभी जगाहें दर्च की गई हैं बच्चों ने मुतादद सवारियों को या तो हकीकत में देखा होगा, या किताबों, फिल्मों वगईरा में यह सभी तज़रबात बच्चों से गुफ्तगू यानी बाचीत करने में मावुन हो सकते हैं सफा नमबर 71 कुछ सवारियों की तस्वीरे बनी हुई हैं तस्वीर के सामने लिखो के वो किस काम आती हैं खाली जगह में तुम कुछ और सवारियों की तस्वीरे बनाओ उनके नाम और काम भी लिखो क्या ये सभी सवारियां सिर्फ तुम्हारे आने जाने के काम आती हैं सफे की दाईं जानिब सवारियों की तसावीर दी गई है जिसमें ठेला, डाग घर की गाड़ी, दिव्यांगों के लिए ट्राइ सैकल, माजूरों के लिए मखसूस सैकल, ट्रेक्टर सफे की दाईं जानिब काम उन्वान से खाली जगा दी गई है, जहां पर आप इन सवारियों के जरीए किये जाने वाले कामों को दर्ज कर सकते हैं सफा नंबर 72 सफे की दाईं जानिब डबल डेकर बस की तस्वीर है और एंबुलेंस की भी तस्वीर दिखाई गई है बागी के दो खाने खाली है सफे की बाईं जानिब काम उन्वान से खाली जगा दी गई है, जहां पर आप इन सवारियों के जरीए किये जाने वाले काम को दर्ज कर सकते हैं सफा नंबर 73 नीचे दिये गए नक्षे में कुछ सवारियों के नाम लिखे हुए हैं तुम्हें हर सवारी को एक तरफ से उसके पहियों की तादात के मताबिक जोड़ना है और दूसरी तरफ वो किस चीज से चलते हैं उनसे जोड़ना है यहां एक गोल दाइरा बनाया गया है जिसके मरकज में लिखा है बस, रेल गाड़ी, स्कूटर, रिक्षा, कार, मेट्रो, रेल, साइकिल, ठेला, नाव, रेल गाड़ी, ट्रक इस दाइरे के वसी दाइरे में लिखा है बिजली से चलते हैं पेट्रॉल, डीजल या गैस से चलते हैं दो पहिये, तीन पहिये, चार पहिये, चार से ज्यादा पहिये, इंसान चलाते हैं, जानवर चलाते हैं सफा नंबर 74 बड़ों से पूछ कर मालूम करो, आज से पचास साल पहले लोग कैसे सफर करते थे क्या तब भी यही सब जराइ मौजूद थे तुम अंदाजा लगा सकते हो कि 20 साल बाद लोग आने जाने के लिए किस तरह की सवारियों का इस्तमाल करेंगे अपने घर के लोगों और दोस्तों से पूछ कर नीचे दिये गए जदूल को भरो यहां एक जदूल दिया गया है जिसके दो कॉलम है पहले कॉलम का उन्वान है किस से पूछा दूसरे कॉलम का उन्वान है उनके जवाब पहला कॉलम किस से पूछा खुद से यानि तुम दोस्त चचा उस्तानी यहां जवाबाद के लिए खाली जगा दी गई है बुजर्गों से हासिल की गई मालुमात पर मबनी गुफ्तगू से बच्चों को सवारी गाडियों में आई हुई तबदीलियों को समझने में मदद मिलेगी इसी वज़ा से किताब में नाना नानी दादा दादी से बार बार मालुमात हासिल करने की होसला अफजाई की गई है ताकि उस जमाने और मौजूदा जमाने के दर्मियान होने वाली तबदीलियों को बच्चे बखूबी समझ सकें सफा नमबर 75 तुम्हारी अपनी रेलगाडी दी गई तस्वीर की मदद से माचिस की डिब्बियों से रेलगाडी बनाओ यहां माचिस के खाली डिब्बों से रेलगाडी बनाई गई है अगर कोई छुक छुक की आवाज निकाले तो तुम फोरन जान जाते हो कि वो रेल गाड़ी के लिए कह रहा है क्या तुम आवाजों से सवारी गाड़ी को पहचान सकते हो एक मिसाल दी गई है छुक छुक रेल गाड़ी पौँ पौँ डैश घर घर डैश ये तो थी एक एक सवारी की आवाज जब सड़क पर एक साथ कई सवारियां आवाजे निकालती हुई चलती हैं तो कैसा लगता है कितना शोर मचता है तुमने सबसे ज़्यादा शोर कहां सुना है क्या तुम्हें इतना शोर अच्छा लगता है क्यूं रेल गाड़ी का मॉडल बनाने के लिए माचिस की डिब्यों की जगा तीन के डिब्बे भी इस्तमाल में लाए जा सकते हैं पहिये बनाने के लिए बोतलों के ढखकन या बटन इस्तमाल किये जा सकते हैं सफा नंबर 76 इस सफे पर एक तस्वीर दी गई है जहां कसीर मंजिला इमारत में आग लगी हुई है और फायर बिर्गेट की गाड़ी वो आग बुझा रही है एक एम्बुलिंस और एक पुलिस की गाड़ी भी यहां मौजूद है तस्वीर में तुम्हें क्या-क्या दिखाई दे रहा है तुम्हें कौन-कौन सी सवारियां दिखाई दे रही है ये सवारियां क्या क्या काम करती हैं तस्वीर की मदद से उस सूरत हाल पर गुफ्तगू की शुरुवात की जा सकती है जहां हंगामी खिद्मात की जरूरत पड़ती है सफ़ा नंबर सततर उपर के खाने को देखकर नीचे उन्हें सही तर्तीब से सिलसिलेवार बनाओ और रंग भरो देखो क्या बनता है उसका नाम भी लिखो यहां एक बॉक्स दिया गया है जिसमें एक से लेकर बारा तक खाने बने हैं इन खानों में एक हाती के जिस्म के मुख्तलिफ आजा की तस्वीर बनाई गई है इसी के नीचे एक और बॉक्स दिया गया है जिसमें एक से लेकर बारा तक खाने बनाई गए हैं आपको उपर की तस्वीर से काट कर उन हिस्सों को नीचे तर्तीबवार रखना है इस तरह की सरगर्मी करने के मजीद मौके फराहम किये जाएं इजितमाई और इन्फरादी तोर पर इसी के साथ 24 असबाख की किताब आस पास का सबक 11 यहां से वहां यहीं खत्म होता है सौती ताउन तलत खान अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनी पाठ्थे पुस्तक तक्नीकी नियंत्रन बटी लैंग लिंग्डो तक्नीकी सहायक विकास सांगवान निर्माण सहयोग मिनाक्षी कुकरेती निर्माण एवं निर्देशन वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T.